नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से एक बार स्वागत है आपके एकमात्र YouTube channel में share GINNI, जहां हम fundamental रिसर्च की हुई कंपनियों के बारे में आपको बताते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं आप सभी लोगों का शुक्र अदा करना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरी इससे पहले की वीडियो को इतना व्यू किया और सब्सक्राइबर्स को तो मैं और ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने सब्सक्राइब किया। तो दोस्तों, मैं आज आपको कुछ फंडामेंटली रिसर्च क्या होती है ये बताना चाहता हूँ और आप कैसे, आज का हमारा मेन टॉपिक है कि कैसे आप अपना share बाजार में निवेश यानी investment शुरू कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले आपको स्टॉक ब्रोकर ढूंढना पड़ता है जो कि आपके एरिया में बहुत से ही होंगे, जैसे कि एंजल ब्रोकिंग है और फिर बहुत सारे मोतीलाल ओसवाल है। तो आप इस तरह के ब्रोकर को ढूंढें और यदि आपका अकाउंट कोई बैंक में है तो बैंक में आप अपने अकाउंट के साथ में डीमेट को लिंक कर सकते हैं। आप अपने बैंक में भी बात कर सकते हैं कि डीमेट अकाउंट खोलने के लिए। तो दोस्तों, आपको पहले ये कदम उठाना है। फिर दूसरा, जब आपका डीमेट एक्टिवेट हो जाए तो उसमें निवेश कितना होना चाहिए उसके बारे में सोचना है। तो मैं उसके लिए आपको खास बता दूं एक बात के दोस्तों, उसके लिए कुछ ज़्यादा investment की ज़रूरत नहीं है। किसी ने, तुम्हारे कोई पहचान वाले ने 1 लाख रुपए का investment किया है, किसी ने 10 लाख का किया है, 2 लाख का किया है, कोई ज़रूरत नहीं है इतने investment के लिए जाने की। आपको सिर्फ और सिर्फ आप 10,000, 5,000, 1,000 से भी शुरू कर सकते हैं। आप हर महीने 1,000 आप अपने ट्रेडिंग अकाउंट या बैंक अकाउंट में डालिए और फिर उस हिसाब से आप अपने ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अब अगर से आप मेरे व्यूवर्स अगर कुछ नए हैं तो मैं उनको ये बता दूं, आप सब्सक्राइब कीजिए। आपको मैं जो कंपनी रिसर्च के थ्रू निकालता हूं फंडामेंटली, वो कंपनी में आप निवेश कर सकते हैं और आपको शॉर्ट टर्म में 10 टका, 15 टका या जो भी टारगेट होगा वो अचीव होगा, आप उसमें कमा सकते हैं। तो दोस्तों, अब इसके बाद का एक लेवल आता है कि बहुत सी क्यूरियोसिटी होती है लोगों को कि मैंने जैसे फंडामेंटली बता दिया तो फंडामेंटली होता क्या है। तो फंडामेंटली क्या होता है कि आप इसको एग्जाम्पल के तौर पे, क्योंकि मैं एक प्रोफेसर भी हूँ तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे उसे समझाता हूँ। तो फर्ज कीजिए जैसे कि आपका कोई दोस्त है, या मान लो आपने या किसी शख्स ने, एक अदरवाइज एग्जाम्पल ले लो कि एक बंदे ने एक शॉप शुरू की, ठीक है। अब मैं क्योंकि मैं बॉम्बे में रहता हूँ तो मैं बॉम्बे का एक एग्जाम्पल देता हूँ। बहुत ही अच्छी डिश है हमारे यहाँ की वड़ा पाव महाराष्ट्र में, तो I love vada pav actually. So vada pav की उसने शॉप खोली। अब सोचो, समझो उसने 1 लाख रुपए की investment की या 1 लाख रुपए से उसने शॉप स्टार्ट की, उसकी शॉप की कीमत है 1 लाख रुपए, और जो भी उसने रॉ मटेरियल वगैरह खरीदा तो वो रॉ मटेरियल उसकी कॉस्टिंग हो गई।
अब मान लो कि वो डेली के 100 वड़ा यानी डेली के 1000 रुपए का सेल कर रहा है। अब उस 1000 रुपए को महीने में कैलकुलेट करो, कितने हुए, करो भी यार, 30,000। साल का हो गया आपका 3,60,000। ठीक है, ये आपके उस बंदे की, दोस्त की इनकम हो गई, टोटल सेल्स हो गया। क्या हो गया? सेल्स हो गया। तो अब जब आप उसको एक साल बाद में देखोगे तो आप क्या देखोगे कि 1 लाख का उसका investment से दुकान खरीदी, ठीक है, और उसका सेल्स हो गया 3,60,000। तो ये जो 3,60,000 है ये सेल्स है, उसकी दुकान की वैल्यू जो है वो है 1 लाख रुपए, राइट। तो अब बताइए मुझे कि टोटल उसकी वैल्यू क्या हो गई आपके दोस्त की, टोटल वैल्यू कितनी हो गई? 4,60,000। ठीक है, अब ये आपने क्या निकाला उसका वैल्यूएशन। बस यही वो चीज है वैल्यूएशन, जो मैंने आपको एक छोटे से एग्जाम्पल में बताया है और आपको एक बड़े लेवल पे रिसर्च करना पड़ता है। तो इसे कोई बहुत ही रॉकेट साइंस नहीं है, anybody can do it, so you don't have to worry about it. आप उसको इसके बारे में कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। फिलहाल अगर आप beginner हो तो आप मेरी राय से, आप मेरे रिकमेंडेशन से वो स्क्रिप्ट्स खरीद सकते हो। अब इसके अलावा ये तो सारी कंपनियां काम कर रही है, तो सिर्फ मेरी बताई हुई कंपनियों में ही आप पैसे क्यों लगाएंगे, राइट रॉन्ग? तो अब मैं आपको बताता हूं, आपके मैंने दोस्त का एग्जाम्पल दिया जिसने वड़ा पाव की शॉप खोली थी। अब ऐसे ही एक दोस्त की या एक पहचान वाले के, जानने वाले के सेम बिजनेस में है वो, सेम बिजनेस में, तो अब उसका वैल्यूएशन निकालिए। सेम है, सब कुछ सेम है, वड़ा बनाता है, सब कुछ है, उसकी जो इनकम है वो तुम्हारे पहले दोस्त से कम है। यानी ये 3,60,000 कमा रहा था, ये कितना कमा रहा है, फर्ज करो 2 लाख कमा रहा है। अब दोनों को कंपेयर करो, आप दोनों को कंपेयर करो। अब कंपेयर करने के बाद में आपके सामने दो लोग दिख रहे हैं सेम बिजनेस के, तो आपके नजरिए के हिसाब से कौन सा शख्स, कौन सा इंसान ज्यादा तरक्की करते हुए दिख रहा है? सोचो। ऑब्वियसली फर्स्ट वाला। क्यों? क्योंकि वो 3,60,000 का सेल्स कर रहा है और ये 2 लाख के आसपास का सेल्स कर रहा है, तो सबसे ज्यादा प्रोग्रेस वो इंसान कर सकता है। तो उसी तरह हमने भी कंपनियों को ढूंढना है। ये सेल्स की खाली बात किया मैंने, सेल्स नहीं, बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं, जैसे कि पीई होता है, फिर उनके ऊपर मालूम क्या, जैसे दोनों दोस्तों के एग्जाम्पल लिए मैंने, तो उसमें से किसके ऊपर ज्यादा कर्ज है। अगर ये 2 लाख कमाने वाला इंसान है और ये 2 लाख कमा रहा है, लेकिन इसकी वैल्यू उतनी नहीं है, लेकिन 3,60,000 रुपया जो कमा रहा है उसकी वैल्यू ज्यादा तरक्की दिखती है।
लेकिन हम अगर से देखें, अगर ये 3,60,000 वाले इंसान पे अगर से ज्यादा कर्जा है market में, तो हम बिना कर्जे वाली या थोड़े कम कर्जे वाली 2 लाख वाली कंपनी में भी पैसा लगा सकते हैं। तो इस तरह से हमें हर कंपनियों को, हर सेक्टर वाइज हर कंपनियों को हमें देखना पड़ता है, उसकी कैलकुलेशन करनी पड़ती है कि कितने कर्जे में है। अगर सब कुछ अच्छा दिख रहा है, कर्जे में कितने हैं, क्या उसने आगे की प्लानिंग की है। तो ये सारी चीजें आपको BSE India की जो वेबसाइट है हमारी, उससे भी आपको मिल सकती है। आप हर कंपनी के बारे में उसमें जान सकते हैं। तो दोस्तों ये हुआ एक तरीके से हमारा डिस्कशन के हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। और जो मैंने बोला है फंडामेंटली रिसर्च की हुई कंपनी, तो फंडामेंटली बहुत बड़ा पत्थर की जैसा वर्ड नहीं है, उसका meaning मुझे कुछ ईमेल्स आए थे तो उसके लिए मैंने आपको सोचा कि मेरी गलती थी, मैंने फंडामेंटली बहुत अच्छा वर्ड यूज कर दिया था, <laughs> तो वो आपको समझ में नहीं आया। मैंने कुछ 2-4 ईमेल्स आए मुझे। तो ये fundamental का मतलब होता है रिसर्च करना दो कंपनियों के बीच में। और दोस्तों अब आप निवेशक हैं अगर से, तो भी मुझे सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप निवेशक नहीं हैं, आपने सोच रखा है कि आगे आपको इस market में इन्वेस्ट करना है, तो भी आप मुझे सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाइए। क्यों? क्योंकि मेरी की हुई रिसर्च आपसे मैं शेयर करूंगा। अगर आपके जैसे कुछ क्वेश्चंस है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। अगर से मेरे व्यूवर्स कुछ नए हैं तो नीचे मेरा ईमेल एड्रेस लिखा हुआ है shareshareginni@gmail.com, और मेरा फोन नंबर है 9022225624। तो ये हो गया हमारे स्टार्ट करने के लिए। और अगर से आपको स्टार्ट करने में ये सोच रहे हो आपके कहीं से पैसे का बंदोबस्त हो जाए तो फिर मैं स्टार्ट करता हूँ, नहीं तो मैं तो market में हूँ ही नहीं, तो भी आप सब्सक्राइब करो दोस्त, क्योंकि है ना हर काम के पहले एक सोच आती है, तो उसके बाद हम एक्शन लेते हैं। तो वो सोच हमें हमारे काम के या पीछे भगाए तो वो भी काम से रिलेटेड हुई। तो जिस दिन से आपने सोचना शुरू किया दोस्तों, उस दिन से आपका काम शुरू हो गया है। तो आप सब्सक्राइब कीजिए, मेरे से एक्सचेंज कीजिए। और अगर से किसी के पास में आप अपना फंड मैनेज कर रहे हो और आपको प्रॉब्लम हो रही है कि अभी मैं खसारे में चला गया हूँ, लॉस में जा रहा हूँ, मैंने एक साल में इतनी इतनी कंपनियों में इन्वेस्ट कर रखा है, भाव आया, किसी का भाव नहीं आया है, तो आप मुझसे शेयर कीजिए, ईमेल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए। मेरा वो नंबर 9022225624 व्हाट्सएप पे भी है। आप अपना स्क्रीनशॉट भेजिए मुझे आपके investment का, उस पर मैं आपको बता सकता हूँ कि है ना आप किस में रहिए, किस में पोजीशन बनाइए, किस में नहीं बनाइए।
ठीक है, तो आज का मेरा इस टॉपिक का मकसद क्लियर होता है दोस्तों। अगर से मैंने आपको सच में कुछ इंफॉर्मेशन दिया है तो सीरियसली आप सब्सक्राइब का बटन दबाइए और बेल बटन को वापस दबाइए, तो आपको मेरी आई हुई नेक्स्ट वीडियो के बारे में भी अपडेट मिल जाया करेगा। और अगर से आप मेरी पुरानी जो रिकमेंड की हुई कंपनी को आपने अपने यूनिवर्सल केबल, मैंने 10th को डाला था वीडियो, उसमें डाला था मैंने यूनिवर्सल केबल के बारे में, तो वो यूनिवर्सल केबल आप लिस्ट में रखिए, ठीक है, वॉच लिस्ट में। तो वॉच लिस्ट में अगर आपने रखा है तो आपको उसका भाव भी दिखेगा और आपको आगे आने वाले सारे वीडियो के बारे में भी पता चलेगा अगर आपने सब्सक्राइब किया है। ठीक है, तो आप सब्सक्राइब किए दोस्तों, और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने हमारी पहले वाली वीडियो को इतना व्यू किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं आपसे इजाजत लेता हूँ। Thank you so much for being with there with me.